नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो जी हाँ दोस्तों, पढ़ाई करते रहिए, एग्जाम बिल्कुल सर पे आ गया है। और आज हम देखने वाले हैं सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक जो रहता है एग्जाम्स के लिए, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ज़्यादा सुर्खियों में और क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। पूरी पूरी हर बार एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है इससे। उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्जाम अगर आप दे रहे हैं तो ध्यान रखिए दोस्तों, बहुत सुंदर, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा क्योंकि क्वेश्चन आंसर सेशन मैंने बहुत अच्छे सुंदर सुंदर क्वेश्चन बनाए हैं, आपको बहुत मजा आएगा करने में। तो चलिए उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां शुरू करते हैं। This is me Kumar Pankaj, और चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो जनजातियां देख लेते हैं दोस्तों, जनजातियां क्या हैं। उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियों में गोंड, जौनसारी, थारू, बुक्सा, अगरिया, चेरो, धुरिया, अटारी, पंखा, हरिया, बागा, राजगोंड, सहरिया, खरवार, महीगिरी, ओझा, भुइया, पधारी, नायक, ये सारी जनजातियां हैं उत्तर प्रदेश में दोस्तों। लेकिन हम देखेंगे सिर्फ उन जनजातियों को जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, क्वेश्चन आने की संभावना जिनसे रहती है, जो पूछी जाती हैं। इतनी ज़्यादा जनजातियां देखने का मतलब नहीं है, हम सिर्फ उन उन इम्पोर्टेंट जनजातियों को देख लेंगे जिनसे क्वेश्चन आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे पहली जनजाति है दोस्तों थारू जनजाति। कौन सी जनजाति है सबसे पहले? थारू जनजाति। तो ये आप इनकी इमेज देख सकते हैं थारू जनजातियों की। ये दो इमेज हमने यहाँ पे दी हुई हैं इस जनजातियों की। इमेज से क्या होता है दोस्तों कि आपके मन में वो छवि बैठ जाती है, वो कल्पना आप कर सकते हैं एग्जाम हॉल में। ये इमेज आपकी मदद करती हैं समझने को चीज़ों को, और आप रिकॉल कर पाते हैं बड़ी आसानी से। तो थारू जनजाति की ये महिलाओं की फोटो देखिए और मन में बिठा लीजिए कितनी सुंदर छवि है इस जनजाति की। देखिए कितना सुंदर पहनावा। तो थारू जनजाति दोस्तों उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है, ये याद रखिए। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है थारू जनजाति, और लोग स्वयं को किरात वंश से संबंधित बताते हैं। ये लोग सबसे ज़्यादा जनसंख्या, अगर कोई थारू जनजाति है उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी जनजाति कोई है तो ध्यान रखिए थारू जनजाति उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है दोस्तों। और दूसरा, ये स्वयं को किससे संबंधित बताते हैं? किरात वंश से संबंधित बताते हैं। ये अपने आप को ये कहते हैं हम किरात वंश से संबंधित हैं। और इस जनजाति के लोग उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के तराई भाग में निवास करते हैं। कहाँ निवास करते हैं? याद रखिए, गोरखपुर के तराई के भाग में निवास करते हैं थारू जनजाति के लोग। अगर आपसे लोकेशन पूछ ले कि उत्तर प्रदेश में थारू जनजाति के लोग कहाँ पाए जाते हैं तो बताइएगा कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के तराई भाग में पाए जाते हैं। एकदम तहलके के साथ जवाब देना दोस्तों। और तीसरी बात क्या है कि थारू जनजाति के लोग बदला विवाह प्रथा और तीन तिकठी विवाह प्रथा से विवाह करते हैं। बदला विवाह क्या होता है दोस्तों?
कि इसमें आपने लड़की की शादी जिस घर में की, उस घर की लड़की की शादी अपने घर की बेटे से आप कर लें, यानी एक लड़की दें, दूसरा लड़की ले लें बदले में। तो ये बदला विवाह प्रथा और तीन टिकठी विवाह वो भी इसी से संबंधित है। तो ये यहाँ पे किए जाते हैं थारू जनजाति में, याद रखिएगा दोस्तों। यहाँ पे कौन कौन सा बदला विवाह प्रथा और तीन तिकठी विवाह प्रथा यहाँ पे प्रचलित है थारू जनजाति में। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है थारू जनजाति, याद रखिएगा। जितनी भी इंपॉर्टेंट जनजातियां मैंने डिस्कस की हैं यहाँ पे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये वीडियो देख के जाइए और एकदम धूम धड़ाका से सवाल करके आइएगा। तो थारुओं में दोनों पक्ष के विवाह हो जाने को पक्की पौड़ी कहा जाता है। जब दोनों पक्ष से विवाह हो जाता है, जैसे बदला विवाह मैंने बताया कि इधर से लड़की दीजिए उधर से लड़की ले लीजिए, तो इसमें जब ये हो जाता है विवाह दोनों तरफ से, तो उसको पक्की पौड़ी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पक्की पौड़ी कहा जाता है, याद रखिएगा दोस्तों थारू जनजाति में। तो ये चीज़ें हैं, इसमें चार बातें मैंने आपको बता दी हैं। सबसे बड़ी जनजाति है उत्तर प्रदेश की, गोरखपुर में निवास करती है। बदला विवाह, तीन तिकटी विवाह यहाँ पे प्रसिद्ध है और इनको जिस विवाह को जब दोनों पक्षों का विवाह हो जाता है तो इसको पक्की पौड़ी कहा जाता है। थारू जनजाति हम लोग देख रहे हैं दोस्तों। इस जनजाति के लोग वजह नाम के त्योहार को मनाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर नृत्य, कितना सुंदर छवियां, कितनी सुंदर इनकी भाव भंगिमाएं हैं। तो इस जनजाति के लोग कौन सा त्योहार मनाते हैं? वजह नाम के त्योहार मनाते हैं। याद रखिएगा, त्योहार से जनजाति का क्वेश्चन पूछ लेता है, जनजाति से क्वेश्चन तो जरूर आएगा और इन्हीं में से आएगा, ये मैं बता सकता हूँ, बाकी आपको करना है जो करना है। तो ये वजह नाम के त्यौहार को मनाते हैं और दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाते हैं और होली के दिन ये जनजाति खिचड़ी नृत्य करती है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, दिवाली को शोक दिवस के रूप में ये मनाते हैं। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि कौन से देव जनजाति है जो हिंदू का त्यौहार शोक दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है, तो कौन सी है दोस्तों? थारू जनजाति है जो शोक दिवस के रूप में दिवाली को मनाती है। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है पहले, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन पहले उत्तर प्रदेश में पीसीएस में पूछा जा चुका है। तो याद रखिएगा, शोक दिवस के रूप में दिवाली को मनाती है ये जनजाति। और होली के दिन कौन सा खिचड़ी नृत्य करते हैं ये लोग। कौन सा नृत्य? खिचड़ी नृत्य। बहुत इंपॉर्टेंट ट्राइब्स है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखिए। और 1980 में इन जन-, जनजातियों को विकसित करने के लिए उत्तर प्रदेश में प्रयास करना शुरू कर दिया गया था। इनका विकास करने के लिए इनके लिए समय समय पे नई नई योजनाएं लाई गई, कार्यक्रम चलाए गए और इनका विकास कब से शुरू हो गया था?
1980 से शुरू हो गया था। तो याद रखिएगा ये था थारू जनजाति के बारे में। चलिए अगली जनजाति देखते हैं दोस्तों, जौनसारी जनजाति। कौन सी जनजाति है? जौनसारी जनजाति। ये देख सकते हैं कितने सुंदर पुरुष और महिलाएँ, दोनों की छवियाँ हैं। सबकी इमेज जिनकी मुझे मिल पाई, जिनकी मैं ढूंढ पाया, मैंने लगाई है ताकि आप अपने दिमाग में बैठाएँ कितना सुंदर सब कुछ है। तो जौनसारी जनजाति मुख्यतः कहाँ रहती है? उत्तराखंड में, हिमालयी पर्वतों की तलहटी में रहती है वह दोस्तों जौनसारी जनजाति। लेकिन जौन हम उत्तर प्रदेश में पढ़ रहे हैं, इसका मतलब उत्तर प्रदेश में भी कहीं ना कहीं तो रहती ही होगी। तो उत्तर प्रदेश के कौन से पश्चिमी हिस्से में रहती है? कहाँ पे? पश्चिमी हिस्से में। तो हमारा पश्चिमी हिस्सा भी किससे? उत्तराखंड से टच होता है ना। हमारा पश्चिमी हिस्सा देखो, पूर्वी हिस्सा ये हुआ, पश्चिमी ये हुआ, तो उत्तर प्रदेश का पश्चिमी हिस्सा यहाँ लगता है। तो उत्तराखंड हिमा बताया है ना मैंने, हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड के साथ सीमा साझा करता है। तो उसी पूर्वी पश्चिमी, इस पश्चिमी क्षेत्र में, और ये कौन सा उत्तरी क्षेत्र है, ये कौन सा दक्षिणी है, तो पश्चिमी क्षेत्र में ये निवास करती है। ये याद रखिएगा, मैप को बहुत अच्छे से समझ लीजिए, दिक्कत खत्म हो जाएगी बिल्कुल। तो जौनसारी जनजाति के कुछ जनसंख्या उत्तर प्रदेश के उत्तर पश्चिमी हिस्से में, तो उत्तर पश्चिम, तो उत्तर पश्चिम इस हिस्से में यानी उत्तराखंड यहाँ पे है, तो इसलिए ये सीमा साझा करता है वहाँ पे और वहीं पे ये निवास करती है। मूलतः कहाँ रहती है? उत्तराखंड में। तो ये याद रखिए, मैंने उत्तर प्रदेश स्पेशल की वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, लिंक पे क्लिक करो और उत्तर प्रदेश को एक तरफ से पढ़ लो। विद मैप मैंने सब कुछ बताया हुआ है, आपको कुछ इधर उधर करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी दोस्तों। उत्तर प्रदेश का हर एक चीज़ मैं कवर करा दूँगा एग्जाम से पहले, बस आपको पढ़ते जाना है, देखते जाना है। मंडल वाइज, जिला वाइज मैंने आपको अध्ययन कराया उत्तर प्रदेश का, तो आप उनको भी देखिए और इसको पढ़िए बड़े मन लगा के। तो ये उत्तर उत्तराखंड की प्रसिद्ध है, उत्तराखंड में मूलतः रहती है जौनसारी जनजाति, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी हिस्से में भी रहती है, तभी हम इसको उत्तर प्रदेश में पढ़ रहे हैं। जौनसारी समुदाय का मुख्य त्योहार है विशु यानी वैसाखी है और दशहरा है। तो ये ध्यान रखिए, विशु यानी वैसाखी और दशहरा को ये मनाते हैं, इनके मुख्य त्योहार हैं, तो त्योहार को आप याद रखिएगा। और दिवाली, नुड़ाई हुई आदि भी ये सब त्यौहार मनाते हैं। तो ये वैशाखी भी मनाते हैं और हिंदुओं के सारे त्यौहार मनाते हैं, आप ऐसे करके इसको याद रख लीजिए। दशहरा भी मना रहे हैं, दिवाली भी मना रहे हैं, तो हिंदुओं के भी त्यौहार मनाते हैं और इनका अपना विशु यानी वैशाखी, नुड़ाई और हुई, तो ये याद रखिएगा। और जिसमें से अधिकतम दिवाली के एक माह के बाद ही ये लोग मनाते हैं। तो ये जितने भी हैं दिवाली के एक माह के बाद ये सब लोग त्यौहार मनाते हैं। ये जो आप नुड़ाई हुई देख रहे हैं, ये दिवाली के आसपास ही इनके फेस्टिवल होते हैं। जौनसारी जनजाति की बात कर रहे हैं हम लोग।
हारुल, रासो, घुमसू, तांदी, झेला, ये सब इन जनजातियों के प्रमुख नृत्य हैं। तो ये आप देख रहे हैं नृत्य करते हुए इनकी भांग भंगिमाएं। तो हारुल इनका इम्पोर्टेंट एक नृत्य है, इसको याद रखिएगा। हारुल, रासो, घुमसू, इनको याद रखिए। तो आप हारुल और रासो इसमें प्रमुखता से याद कर लीजिए, ये दो इम्पोर्टेंट हैं इनके, हारुल और रासो, जौनसारी जनजाति, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ें, चलिए अगली जनजाति देखते हैं दोस्तों, बुक्सा जनजाति। कौन सी जनजाति है दोस्तों? बुक्सा जनजाति। आप यहाँ पे देख रहे हैं बुक्सा जनजाति। बुक्सा जनजाति उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में पाई जाती है, जो कि हिमालय की तलहटी का ही हिस्सा है। तो उत्तर प्रदेश का बिजनौर जिला आप जानते हैं, मेरठ के तरफ, जब मेरठ मंडल की तरफ आप बढ़ेंगे तो उसके साथ उधर आगे जाके बिजनौर पड़ता है। मैंने आपको पूरा उत्तर प्रदेश का मैप बताया है, बिजनौर मैंने आपको पढ़ाया है। तो आप जब मैप यूपी उत्तर प्रदेश पढ़ लेंगे तो आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। बिजनौर में क्या बिजनेस होता है, क्या चीज़ें पाई जाती हैं, ये भी आप समझ जाएंगे। इतना महत्वपूर्ण वीडियो है दोस्तों वो। तो बुक्सा जनजाति कहाँ निवास करती है? बिजनौर जिले में, उत्तर प्रदेश के। और इस जनजाति की पंचायत के सर्वोच्च शिखर के व्यक्ति को तखत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तखत कहा जाता है। याद रख लो भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर मत कहना सर ने बताया नहीं। तो बुक्सा जनजाति के सर्वोच्च शिखर के व्यक्ति को तखत कहा जाता है। और उत्तर प्रदेश में बुक्सा जनजाति के विकास की परियोजना 1900 के 1980 के दशक में ही उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू कर दी थी। तो थारू जनजाति के साथ बुक्सा जनजाति के लिए भी उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रोग्राम शुरू कर दिए थे बनाने। और ये जनजाति काफ़ी पिछड़ी हुई है, लेकिन अब इसके विकास होने के कारण ये धीरे धीरे मुख्यधारा में मिलना शुरू हो गई है। तो ये देखिए कितना सुंदर इनके द्वारा कला का क्षेत्र में इन्होंने कितना सुंदर इन्होंने करी हुई है, ये बनाया हुआ है, उस पर चित्रकारी करी हुई है। तो ये बुक्सा जनजाति का आप कलाकृति देख सकते हैं। मैंने ये इमेज बड़े ढूंढ के लगाई है आप लोगों के लिए, कोशिश मैंने पूरी की आपको हर चीज़ समझ में आ जाए। तो Buxa, B for Buxa, B for Bijnor, इसको याद रखिए, उत्तर प्रदेश के बिजनौर में रहती है ये बुक्सा जनजाति, ठीक है। अगली दोस्तों जनजाति है खरवार जनजाति। तो ये देख सकते हैं खरवार जनजाति के लोगों को आप, हमने इसका भी चित्र लगाया है खरवार जनजाति का। खरवार जनजाति उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में निवास करती है। तो मैंने बताया था उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है सोनभद्र। मैंने भैया मैप में सब बता रखा है, आप देख लो। उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है सोनभद्र। तो ये सोनभद्र में निवास करती है। सोनभद्र क्या है? सोनभद्र भैया चार राज्यों के साथ अकेला ऐसा जिला है उत्तर प्रदेश का जो चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश और बताइए। तीसरा आप बताइए, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश और तीसरा कौन सा है आप बताइएगा। खरवार जनजाति उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में निवास करती है, जो कि विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं से घिरा हुआ है। सूरजवंशी, पथबंदी, दौलतबंदी, खैरी, मोगाती, अरमियाजन जाति की उपजातियां हैं इसकी, ये याद रखिएगा। इसकी उपजातियां हमने बताई, सूरजवंशी, पथबंदी, दौलतबंदी, खैरी, मोगाती और अरमियाजन जनजाति की उपजातियां हैं। खरवार जनजाति कहाँ? उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में निवास करती है, याद रखिएगा। तथा बाधौस, बसंती, दुल्हादेव, घमासान, गौरैया आदि इनके प्रमुख देवता हैं। तो इनके देवता कौन कौन है, क्वेश्चन आ जाए, बस घमासान, गौरैया, बाधौस, बसंती, दूल्हादेव किस जनजाति के देवता हैं? तो खरवार जनजाति को याद रखिएगा, इनके देवता हैं वो। खरवार जनजाति कर्मा नृत्य करती है, तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि कर्मा नृत्य कौन सी जनजाति करती है, तो खरवार जनजाति कर्मा नृत्य करती है, इसे याद रखिएगा। और इसे सोनभद्र में, सोनभद्र के नृत्य के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, क्योंकि ये सोनभद्र में रहती हैं, तो इस जो खर इनका कर्मा नृत्य है उसे सोनभद्र के नृत्य के रूप रूप में प्रस्तुत किया जाता है सोनभद्र जिले में, क्योंकि ये इनकी पहचान का विषय बन गया है, तो इसको सोनभद्र के नृत्य के रूप में कर्मा नृत्य को जाना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ें, चलिए गोंड जनजाति देख लेते हैं दोस्तों। गोंड जनजाति मुख्यतः भारत के कटी प्रदेश यानी कर्क रेखा के आसपास ही रहते हैं, ये इनकी पहचान है। ये देखिए गोंड प्रजाति, वो जनजाति के लोगों की आप इमेज, आप फोटो देख सकते हैं, ये गोंड जनजाति के लोग हैं। तो ये मुख्यतः कहाँ निवास करते हैं? कटी प्रदेश के आसपास रहते हैं, यानी कर्क रेखा के आसपास रहते हैं गोंड जनजाति के लोग। अब आप कर्क रेखा से समझ गए होंगे, भारत के मैप में बिल्कुल बीचों बीच कर्क रेखा गुजरती है, तो कर्क रेखा, लेकिन विंध्य पर्वत श्रृंखला का कुछ हिस्सा उत्तर प्रदेश में भी आने के कारण गोंड जनजातियों को उत्तर प्रदेश में भी सम्मिलित किया जाता है। विंध्य पर्वत श्रृंखला को का हिस्सा उत्तर प्रदेश में आता है, इसलिए उत्तर प्रदेश में भी इनको सम्मिलित किया जाता है। ये मुख्यतः मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली, चित्रकूट, बांदा जैसे जिलों में थोड़े बहुत पाए जाते हैं गोंड जनजाति के लोग। कौन कौन से? सो मिर्जापुर तो आप जानते हैं, सीरीज देखी होगी, कालीन भैया। सोनभद्र हमने बताया, चंदौली, चित्रकूट, बांदा जैसे जिलों में थोड़े बहुत पाए जाते हैं गोंड जनजाति के लोग। और छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में गोंड जनजातियों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। और एक चीज़ याद रखिए, उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा जैसे जनसंख्या थारू जनजाति की है, गोंड जनजाति भारत में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। तो भारत में सबसे ज़्यादा जनजाति कौन सी पाई जाती है? गोंड जनजाति भारत में सबसे ज़्यादा। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा कौन सी पाई जाती है?
उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाई जाती है दोस्तों थारू जनजाति। तो ये याद रखिएगा, इनमें कंफ्यूज मत हो जाइएगा, इसीलिए मैंने इसको लिखा भी नहीं है, बस अलग से बता दिया कि भारत में सबसे ज़्यादा गौंड जनजाति और उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा थारू जनजाति, ठीक है। तो आगे बढ़ें, चलिए बैगा जनजाति देख लेते हैं। बैगा जनजाति के इमेज आप देख सकते हैं, सर पे कैसा मुकुट लगाया हुआ है, कितनी सुंदर भांग भंगिमाएं, कितना सुंदर दिख रहे हैं ये लोग मुस्कुराते हुए, देखिए चेहरे। तो बैगा जनजाति मुख्य रूप से छत्तीसगढ़ और झारखंड में पाई जाती है, लेकिन उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जिला यूपी, झारखंड और छत्तीसगढ़ दोनों से लगता है। तो यहाँ पे आपके उसका आंसर मिल गया कि यूपी का जो सोनभद्र किस किस के साथ सीमा साझा करता है। मैंने वैसे आपसे पूछा था, लेकिन आंसर यहीं आपको मैंने दे भी दिया कि उत्तर प्रदेश का जो तीसरा मैं जिला, चौथा जिला जो छोड़ रहा था वो मैंने आपको छत्तीसगढ़ नहीं बताया था, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है तो अब आप समझ गए होंगे कि ये चार जिलों उत्तर प्रदेश के जो सोनभद्र जिला किसके, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है। चार जिलों के साथ ये सीमा साझा करता है। आप उत्तर प्रदेश स्पेशल देख लीजिए, आपको सब समझ में आ जाएगा। लेकिन उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिला देखो छत्तीसगढ़ झारखंड में निवास करती है, लेकिन सोनभद्र क्या है, दोनों के साथ सीमा साझा करता है, तो इसलिए सोनभद्र में भी ये बैगा जनजाति पाई जाती है। मुख्यतः सोनभद्र में ही बैगा जनजाति के लोग पाए जाते हैं, क्योंकि वही ज़्यादा सीमा साझा करता है एकमात्र जिला। तो लेकिन वहाँ से अगर कुछ लोग मूव करके एक दो जगह और पहुँच गए तो पहुँच गए, लेकिन मुख्यतः सोनभद्र में ही बैगा जनजाति पाई जाती है, ये लोग याद रखिए आप लोग। लेकिन सोनभद्र के छत्तीसगढ़ और झारखंड सीमा से लगे हुए क्षेत्र पर ये ज़्यादा रहते हैं, तो ये याद रखिएगा जो बॉर्डर है सोनभद्र का झारखंड और छत्तीसगढ़ के साथ, ये लोग वहाँ पे निवास करते हैं। तो हमने एक चीज़ तो देखी कि सोनभद्र में सबसे ज़्यादा जनजातियाँ निवास करती हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है महीगिरी। तो महीगिरी जनजाति का इमेज मुझे नहीं मिल पाया है, अगर आपके पास हो तो आप कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं देखना चाहता हूँ इस जनजाति को, कितनी सुंदर इमेजेस हैं सबकी, लेकिन महीगिरी का मैं ढूंढ नहीं पाया तो मैं यहाँ पे भी नहीं लगा पाया हूँ, आपको मिले तो लगाइएगा। महीगिरी आदिवासी उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले के नजीबाबाद क्षेत्र में निवास करते हैं। एक और जनजाति मैंने आपको बताई थी बुक्सा, जो बिजनौर में रहती है, महीगिरी भी बिजनौर में ही रहती है, तो याद रखिएगा। इसके अलावा ये सहारनपुर, जलालाबाद, कीरतपुर, मनेरा, मंडवार और धारानगर में भी निवास करते हैं, लेकिन मुख्यतः बिजनौर के नजीबाबाद क्षेत्र में निवास करती है ये जनजाति महीगिर। इसके अलावा ये सहारनपुर, जलालाबाद, कीरतपुर, मरेवा, मंडारा में मैंने बता ही दिया।
और इस जनजाति के लोग मछुआरे होते हैं। तो ये याद रखिएगा, महीगिरी और मछुआरे, माँ माँ, महीगिर, मछुआरे, तो माँ से माँ, मछुआरे, महीगिर। तो ये याद रखिएगा। ऐसे करके आप जब क्वेश्चन को एक बार समझ, अगर आप एक बार ऐसे पढ़ भी लेते हैं ना दोस्तों, तो एग्जाम हॉल में आपको तुरंत याद आता है। जैसे मैंने वैसे बुक्सा वैसे बिजनौर बताया, आप कभी नहीं भूलेंगे। ऐसे ही मैं से महीगिर, मैं से मछुआरे बताया ना, आप याद भी ना करें ऐसे, लेकिन आपको एग्जाम हॉल में ज़रूर याद आएगा। ये मेरा खुद का अनुभव है, आप भी करके देखिए, आपको बड़ा मज़ा आएगा ऐसे चीज़ें समझने में। अभी जैसे मैंने आपके सोनभद्र के बारे में कुछ जानकारी एक्स्ट्रा दी, तो ये भी आपको जीवन भर याद रहेगी। जब आप चीज़ों को ऐसे कोरिलेट करके पढ़ना शुरू करते हैं तो अलग मज़ा आता है, अलग आनंद आता है और इसका बहुत फ़ायदा मिलता है। और यूपीएससी या दूसरे कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की आप तैयारी करते हैं तो आपको कोरिलेशन करना आना चाहिए, कोरिलेट करना आना चाहिए एक दूसरे से। उसके साथ जो पढ़ने का आनंद है वो अद्भुतपूर्व हो जाता है, अद्भुत आनंद आता है। तो करके देखिएगा। इस महाजाति के जनजाति के लोग मछुआरे होते हैं और उन्हीं से अपना संबंध रखते हैं। इस जनजाति के लोगों ने इस्लाम धर्म को अपना लिया है और मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ते हैं। तो बड़ी सुंदर बात है यहाँ पे ये महिगिरी के जो जनजाति के लोग हैं, इन्होंने इस्लाम धर्म को अपना लिया है और उसी का पालन करते हैं। तो क्वेश्चन आ जाए कौन से धर्म के, कौन से जनजाति के लोग हैं जिन्होंने इस इस्लाम धर्म का अपना लिया है, तो ये आप महिगिरी लगाएंगे, क्वेश्चन आ सकता है, तो इसलिए याद रखिएगा। महिगिरी समुदाय के लोग अपने ही समुदाय में विवाह करते हैं और मुस्लिम तौर तरीकों से ही विवाह संपन्न करते हैं। तो विवाह इसमें ये याद रखिए, अपने ही समुदाय में सिर्फ ये विवाह करते हैं। अब ये मुस्लिम तौर तरीके तो हो ही गए क्योंकि ये पूरी तरह इस्लाम धर्म का पालन करते हैं, तो ये सब कुछ उसी तौर तरीकों से करेंगे, तो ये तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत ही नहीं है, ये याद रखिए। ये आदिवासी मुख्य रूप से जंगली जानवरों का शिकार करके ही उनके मांस को खाते हैं, तो इनको आप पूरी तरह अभी भी आदिवासी कह सकते हैं कि ये अभी भी मांस खाते हैं, शिकार करते हैं, तो अभी भी इनकी स्थिति ऐसी ही है। तो याद रखिएगा, इस्लाम धर्म का ये पालन करते हैं, अपने ही समुदाय में शादी करते हैं और आदिवासी मांस खाते हैं ये लोग। सहरिया जनजाति देख लेते हैं दोस्तों। सहरिया जनजाति के लोग मुख्यतः राजस्थान, मध्य प्रदेश, भिंड मुरैना जैसे जगहों पर रहते हैं। तो भिंड मुरैना का आप नाम आपने खूब सुना होगा, ये चंबल के साथ सीमा साझा करता है ये एरिया, तो यहाँ का नाम आप अखबार में, न्यूज़ में पढ़ते रहे होंगे, सुनते रहे होंगे। तो सहरिया जनजाति के लोग मुख्यतः राजस्थान, मध्य प्रदेश जैसे भिंड मुरैना जैसे स्थानों पर ये रहते हैं, पर एक ये एरिया उत्तर प्रदेश के दक्षिण पश्चिम हिस्से से लगता है। तो आप जब मैप सब देखेंगे तो उत्तर, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी और दक्षिणी, तो ये राजस्थान और मध्य प्रदेश हमारे यहाँ कहाँ पड़ते हैं दोस्तों?
दक्षिणी पश्चिमी हिस्से पे। तो यहाँ राजस्थान और मध्य प्रदेश एमपी यहाँ बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, राजस्थान यहाँ बॉर्डर शेयर करता है। तो आप जब इसको मैप को पढ़ेंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे सीमा साझा करता है। अब जब सीमा साझा होती है तो यहाँ भी इटावा, आगरा, जालौन जैसे जिलों में इन जनजातियों की उपस्थिति पाई जाती है। आप एक बार यूपी स्पेशल देख लीजिए, आपको मैप भी समझ में आ जाएगा, सब समझ में आ जाएगा। तो यहाँ जब ये इधर से सीमा साझा करते हैं तो यहाँ पे जिले हैं, ये इटावा, आगरा जैसे जिलों तक ये आ गए हैं, जालौन वगैरह तक ये आ गए हैं और यहाँ रहते हैं। ये जनजाति मुख्य रूप से स्वयं को भीलों से उत्पत्ति हुई मानते हैं। ये मानते हैं कि इनकी उत्पत्ति भीलों से हुई है, ठीक है। इस जनजाति के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? कंदमूल, फल, लकड़ियों को एकत्रित करना और जंगली जानवरों का शिकार करना इनका मुख्य व्यवसाय है। सहरिया जनजाति के लोग हिंदू देवी देवताओं की पूजा करते हैं। ये लोग दुलदुल घोड़ी और सरहुल नाम के नृत्य करते हैं। तो याद रखिएगा सहरिया जनजाति लोगों के बारे में ये आप देख सकते हैं। इनका नृत्य, यहाँ पे नृत्य दिया हुआ है, कितना सुंदर, कितना अभूतपूर्व नज़ारा, कितनी सुंदर जनजातियाँ, कितना सुंदर छाया चित्र है, आप देख लीजिए। सहरिया जनजाति, दुलदुल घोड़ी और सरहुल नृत्य, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिए। और ये अपने आप को किससे, भीलों से संबंधित मानते हैं। इटावा एरिया और जालौन वाले एरिया में रहते हैं, मुख्यतः राजस्थान और मध्य प्रदेश, भिंड मुरैना जैसी जगहों पर पाए जाते हैं। तो ये जनजाति थी सहरिया। अब जल्दी से दोस्तों अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। तो बताइए उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति है जो दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है? बताइए कौन सी जनजाति है भैया, बताइए। A B C D answer बताइए। उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति है जो दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है? ये क्वेश्चन आ सकता है, आया भी है पहले। तो very most important question, question मैंने खुद बनाए हैं, बड़े प्यार से बड़े ध्यान से मैंने बनाए हैं। तीन स्टार मैं दूंगा इसको। उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति जो दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है, जल्दी से बताइए। थारू, बुक्सा, सहरिया, खरवरा, खरवार। तो ये मैंने आपको बताया था, इसका आंसर है बुक्सा, बी, बुक्सा जनजाति। मैंने बताया था दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है। अगर मैं गलत नहीं हूं तो आपको एक बार दिखा देता हूं, ठीक है। हो सकता है, हाँ, ये मैंने यहाँ पे गलत बता दिया आपको, मुझे लग ही रहा था। तो ये कौन सी थी जनजाति? एक, हाँ, थारू जनजाति है, माफ़ कीजिएगा, थारू जनजाति है जो शोक दिवस के रूप में मनाती है दिवाली को। तो ये ध्यान रखिएगा, मुझसे गलती हुई, मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे। तो थारू जनजाति है जो दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है? इसका आंसर होगा दोस्तों ए। मैं अपनी गलती सुधारता हूँ। उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति है जो दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है? तो इसका आंसर है ए दोस्तों, थारू जनजाति है जो उत्तर इसको दिवाली को शोक दिवस के रूप में मनाती है। और थारू जनजाति के बारे में मैंने आपको बताया था, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति, सबसे ज़्यादा जनसंख्या में पाई जाती है थारू जन जनजाति, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। इसका आंसर होगा ए। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, दुलदुल घोड़ी सरहुल नाम के नृत्य करने वाली उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति है भैया बताइए। दुलदुल घोड़ी सरहुल नाम के नृत्य, दुलदुल घोड़ी और सरहुल ये दो नृत्य हैं, ये कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश की जो करती है? दुलदुल घोड़ी और सरहुल नाम के नृत्य करने वाली उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति है? बुक्सा, थारू, खरवार, सहरिया। बताइए ए बी सी की डी। दुलदुल घोड़ी सरहुल नृत्य करने वाली उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति है? बुक्सा, थारू, खरवार, सहरिया। तो मेरे हिसाब से तो डी है सहरिया। आप बताइए आपके हिसाब से क्या है? मेरे हिसाब से तो डी है। आप लोग कमेंट करिएगा, अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिए, मुझे प्यार दीजिए। आप मुझे सिर्फ सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपना प्यार देते रहिए। मैं बिल्कुल मुफ्त ऐसे ही वीडियो बनाऊंगा, मेरा आपको प्रॉमिस है, आजीवन में पढ़ाने का आपसे कोई पैसा नहीं लूँगा। तो ये सहरिया जनजाति मैंने आपको बताई, ये दुलदुल घोड़ी और सरहुल नाम के नृत्य करती है। तो इसका आंसर होगा डी। ये याद रखिएगा, मैं पढ़ाने का कोई पैसा नहीं लेता, हमारी कोई टीम पैसा नहीं लेगी आपसे जीवन में। बस आप हमें सब्सक्राइब करिए, प्यार दीजिए अपना, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति के लोग पूरी तरह इस्लामिक प्रथाओं का निर्वहन करते हैं? तो ये क्वेश्चन बताइए, कौन सी जनजाति के लोग हैं जो पूरी तरह इस्लामिक प्रथाओं का निर्वहन करते हैं? सहरिया, बुक्सा, महीगिरी या गोंड? तो इनमें से कौन है जो पूरी तरह इस्लामिक प्रथाओं का निर्वहन करते हैं? बताइए भैया। मेरे हिसाब से तो इसका सी होना चाहिए। देख लेते हैं एक बार, ना आपको मैं कंफ्यूज करना चाहता हूँ, ना मैं कंफ्यूज होना चाहता हूँ। तो ये पूरी तरह क्या था? महीगिरी, हाँ क्वेश्चन क्या था? हाँ, इस्लाम का पूरी तरह पालन करते हैं तो महीगिरी आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसीलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ फिर से एक बार कि आपका रिवीजन हो जाए और आप फिर से एक बार देख लें। तो उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति के लोग पूरी तरह इस्लामिक प्रथाओं का निर्वहन करते हैं? महीगिरी जनजाति है उत्तर प्रदेश की, और ये अपने ही समुदाय में विवाह करते हैं, ये मैंने बताया आपको इनके बारे में। पूरी तरह इस्लामिक प्रथाओं का निर्वहन करते हैं, शिकार करते हैं, मांस खाते हैं, ये याद रखिएगा महीगिरी। किस जनजाति के सर्वोच्च शिखर पर बैठे व्यक्ति को तखत कहा जाता है? तो ये मैंने आपको बताया था, सर्वोच्च शिखर पर बैठे व्यक्ति को तखत किसको कहा जाता है दोस्तों? बुक्सा जनजाति के। तो बुक्सा जनजाति के जो सर्वोच्च शिखर पर बैठा व्यक्ति होता है उसको तखत कहा जाता है, याद रखिएगा।
ये इसका आंसर होगा बी। एक क्वेश्चन और मैं आपसे पूछता हूं, भारत की सबसे ज़्यादा पाए, भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस जनजाति की है? ये मैंने बताया था आपको। तो इसके लिए आप कमेंट करके नीचे बताइए कि भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस जनजाति की पाई जाती है। आप मुझे कमेंट करके नीचे बताइए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक करके बताइए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें और शेयर करें और अपना प्यार देते रहें दोस्तों। All the very best, thank you so much, have a good day. स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, धन्यवाद।